तो दोस्तों, आज February की तीन तारीख है और वीडियो शेयर कर रहा हूँ मैं Bougainvillea प्लांट को लेकर। आपके बहुत दिन से रिक्वेस्ट आ रही थी कि Bougainvillea की रिपोर्टिंग कब करें, तो Bougainvillea की रिपोर्टिंग जो है वो स्टार्ट कर दी है। February के मिड का समय बहुत सही रहता है, लेकिन हमारे यहाँ पर क्या है, जो सनलाइट है, धूप है, वो निकलना ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी थी, बहुत अच्छी धूप निकलना। तो लगा मुझे कि इसकी रिपोर्टिंग कर देनी चाहिए, क्योंकि मार्च के मौसम में, February एंड के मौसम में ये पौधे एक बार भरकर फूल देते हैं। रीज़न ये रहता है क्योंकि अभी अगर आप नोटिस कीजिएगा, ये देखिए एक और Bougainvillea का पौधा है, अभी पूरी तरह से जो है वो रेस्ट या डोरमेंसी में जा चुका है। तो क्या है कि जैसे इस पर नई ग्रोथ आएगी तो पहले फूल आएंगे, उसके बाद पत्तियां आनी स्टार्ट होंगी। उस समय पर ये जो पौधे हैं ये देखने में एक बॉन्साई की तरह जो है वो दिखाई देते हैं और पूरे फूलों से भर जाते हैं, बिना पत्तियों के दिखाई देते हैं, केवल फूल ही फूल दिखाई देते हैं। तो इसलिए ये सीज़न बेस्ट रहता है, गर्मी का मौसम इनके खिलने का सीज़न रहता है। मैंने अपने सभी Bougainvillea प्लांट की जो रिपोर्टिंग है वो स्टार्ट कर दी है कि ये देखिए मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, ये वेरीगेटेड पत्तियों वाला है। तो सर्दी के चलते इसकी भी जो पत्तियाँ हैं बिल्कुल देखिए ये फोल्ड हो रही थी, मुड़ी मुड़ी थी, ग्रोथ सही नहीं थी, लेकिन पत्तियाँ थी। तो अभी क्या है देखिए इसकी भी जो बिल्कुल रूट ट्रिमिंग है वो कर दी गई है। थोड़ी सी ये बड़ी बड़ी टैप रूट्स हैं, इनको भी कट कर दूंगा। बस ये जो छोटी छोटी फाइब्रस रूट्स रहती हैं यहाँ से इसकी जो नई ग्रोथ है वो स्टार्ट होती है। तो क्या रहेगा कि ये गमला था जिसमें से इसको बाहर निकाला गया। लगभग अगर बात करूं तो ये मिट्टी का गमला है, इसकी चौड़ाई ज़्यादा है और इसको एक ट्विस्ट दिया गया था। ये मेरा बहुत खूबसूरत सा एक Bougainvillea जो वेरीगेटेड है, इसका मैं बॉन्साई जो है वो डेवलप कर रहा हूँ। तो मिट्टी और खाद की बात करूं, जब भी हम गमलों में गार्डनिंग करते हैं तो सबसे जो ज़रूरी चीज़ रहती है मिट्टी का वेल ड्रेन्ड होना, पोरस होना। पोरस मिट्टी, वेल ड्रेन्ड मिट्टी जो हल्की सी मॉइस्चर को होल्ड करे, क्योंकि ये गर्मी पसंद पौधे हैं लेकिन बहुत ज़्यादा पानी इनको पसंद नहीं रहता। तो एक चीज़ और है यहाँ पर कि इनके लिए जब भी आप गमला इस्तेमाल कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा कि वो प्लास्टिक का गमला ना रहे, ख़ासतौर पर Bougainvillea के लिए, क्योंकि जब ज़्यादा प्लास्टिक गमला आप यूज़ करते हैं उसके अंदर मॉइस्चर और पानी जो है वो बहुत ज़्यादा इकट्ठा होता है, जिससे क्या होता है ये पौधे पूरी तरह से जो है वो शॉक में आ जाते हैं। कई बार मानसून के सीज़न में जो है वो गलने भी लगते हैं, इनकी जो रूट्स हैं वो गलने लगती हैं, तो सड़न की समस्या आती है। पौधों को थोड़ा सा प्यार से जो है वो बाहर निकालना पड़ता है। अगर आप ज़्यादा फोर्सफुली कई बार इनको बाहर निकालते हैं तो क्या होता है, एक पौधा मैं आपको दिखाता भी हूँ, कई बार पौधे पूरी तरह से जो है इनकी रूट्स जो है वो गमले के साथ चिपक जाती हैं। अगर हम फोर्सफुली उसको बाहर निकालते हैं क्या होता है, रूट बॉल जो है वो बहुत कम बचती है। तो इस कंडीशन में ये जो पौधे हैं ये कई बार पूरा शॉक में आ जाते हैं, बहुत देर लग जाती है इनको नई ग्रोथ करने में। तो ज़्यादा गर्मी के मौसम में ऐसा काम मत कीजिएगा, ज़्यादा सर्दी के मौसम में मत कीजिए। जब भी मानसून का सीज़न रहे, मॉडरेट टेम्परेचर रहे, वो सीज़न इनके लिए बेस्ट रहता है। अगर बात करूँ, ये जो मेरा Bougainvillea का पौधा है ये प्लास्टिक के गमले में था, लेकिन पूरी तरह से जड़ें इसकी फंसी हुई थी। ये ग्राफ्टेड प्लांट है, इसके ऊपर मैंने एक वीडियो पहले भी शेयर की थी। इसके ऊपर लगभग चार पाँच तरह का जो अलग अलग ग्राफ्ट है वो किया गया है, जिससे इसमें मल्टीपल जो कलर्स हैं वो निकल कर आते हैं।
मिट्टी के अंदर रेत की क्वांटिटी होना, अच्छी खाद की क्वांटिटी होना ज़रूरी रहता है जब आप पौधे को रिपोर्ट करते हैं। तो मिट्टी मेरी गमलों की वही रहती है जो रेतीली मिट्टी। नर्सरी पर अक्सर आपको जो रेतीली मिट्टी है वो मिल जाती है। तो रेतीली मिट्टी रहती है, साथ के साथ जो है वो सड़ी हुई गोबर की खाद रहती है। और इनको नाइट्रोजन ज़्यादा नहीं चाहिए होती, नाइट्रोजन के बाद इनको जो चीज़ चाहिए होती है वो रहती है या तो फॉस्फोरस या पोटेशियम। तो ये देखिएगा, अब जो मोस्टली सारे प्लांट्स हैं उन सभी को जो है वो रूट प्रून कर दिया गया है, उनकी जो जड़ें हैं वो कट कर दी गई हैं। तो अब बारी है इसके बाद पौधों की रिपोर्टिंग की। रिपोर्टिंग के लिए जो soil था जिसमें से हमने जो जड़ें हैं वो निकाल दी थी, उस soil के साथ जो है वो गोबर की सड़ी हुई खाद, जैसे मैंने आपको कुछ दिन पहले दिखाया था अपनी वीडियो में, मैं इस तरह से जो गोबर खाद रहती है वो लेकर आता हूँ। तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती है, आप वर्मी कंपोस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, किचन वेस्ट का भी, या फिर आपके पास लीफ मोल्ड हो, किसी भी ऑर्गेनिक खाद का आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि मिट्टी को एसिडिक रहे। इन पौधों को जो एसिडिक soil है वो पसंद रहती है। तो यहाँ पर लगभग फोर्टी परसेंट के आसपास, चालीस परसेंट जो रेशियो है वो खाद की है हमारे पास। तो चालीस परसेंट जो है वो इस तरह से गोबर की सड़ी हुई खाद का इसके अंदर इस्तेमाल किया जाएगा। तो अच्छे से दो तीन बार इस खाद को जो है वो मिक्स कर लिया जाएगा, क्योंकि इसके अंदर आ, कह लीजिए कि बहुत से न्यूट्रिएंट्स रहते हैं। दूसरी चीज़ इसके अंदर जो ऐड करने वाले हैं वो इस तरह से डीएपी है, जैसे आपको पहले बताया था डीएपी डाई अमोनियम फॉस्फेट, इसके अंदर नाइट्रोजन अठारह परसेंट और फॉस्फोरस जो है वो छियालीस परसेंट रहता है। तो जड़ों की ग्रोथ के लिए, ब्रांचेस की ग्रोथ के लिए, या फिर आप साथ में इस तरह से एसएसपी जो सिंगल सुपर फॉस्फेट रहता है वो भी फॉस्फोरस का रिच सोर्स है। तो पूरी मिट्टी के अंदर, soil के अंदर जो ये चीज़ है ये मिक्स करने वाले हैं। तो इससे जो प्लांट्स हैं वो अच्छे से ग्रो करेंगे। जितनी मिट्टी इन गमलों के लिए इस्तेमाल होगी उतनी इस्तेमाल कर ली जाएगी, बाकी जो है वो दोबारा से इसको जो है वो स्टोर कर लिया जाएगा, फिर ये दूसरे पौधों के लिए जो है वो काम आ जाएगी। इसके अलावा मैंने इसके अंदर जो ऐड किया है वो इस तरह से देखिए, ये सी वीड है, लगभग इतनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग मैंने दो किलो के आसपास जो सी वीड है वो डाल दी है। जो दो किलो ये सी वीड है ये हमारे लगभग कह लीजिए कि 25 से 30 या 40 गमलों में ये मिट्टी जो है वो यूज़ हो जाएगी। तो ये देखिएगा, दो तीन बार इस मिट्टी को जो है वो अच्छे से मिक्स कर लिया जाएगा। हालांकि जो हमारी खाद थी उसके अंदर थोड़े बहुत जो आ, कंकर पत्थर थे या फिर कुछ कागज़ के जो टुकड़े थे, तो उन सभी को जो है वो धीरे धीरे बाहर निकाल दिया जाएगा। और गमले अभी के लिए थोड़ी देर के लिए जो एक दो घंटे के लिए धूप में जो है, जैसे मैंने बताया था कि ड्राई होने के लिए रख दिया, तो कि थोड़ा सा जो फंगस का चांस रहता है इसमें से ख़त्म हो जाएगा। तो ये है दोस्तों रिपोर्टिंग के बाद का फाइनल अपडेट। पौधों को अच्छे से जो है वो रिपोर्ट करके स्टैंड पर जो है वो प्लेस कर दिया गया। अब अपडेट क्या है, अपडेट देखिए, इनको मैंने इस समय पर जो है वो धूप में ही प्लेस किया था। रीज़न ये है क्योंकि इनको धूप अच्छी पसंद रहती है और इस समय सर्दी की धूप है तो धूप बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं थी। सभी प्लांट्स को रिपोर्ट कर दिया गया। कुछ ये देखिए जो ये वेरीगेटेड मैंने आपको प्लांट दिखाया था, इसमें लीव्स जो हैं वो थोड़ी फोल्ड हो रही है, मतलब पौधा अभी पूरी तरह से स्ट्रेस में से बाहर नहीं आया, या कह लीजिए कि अभी पूरी तरह से जो रूट्स हैं वो स्टेबल नहीं हुई। लगभग एक सात आठ दिन के आसपास हो चुके हैं इन पौधों को रिपोर्ट किए हुए। और जो आपको मल्टी ग्राफ्टेड प्लांट्स दिखाए थे जिसके अंदर और प्लास्टिक के गमले लगे हुए थे, इनमें से देखिए सारी जो नई ग्रोथ है वो निकलना ऑलरेडी जो है वो स्टार्ट हो चुकी है।
ये है मेरा टॉर्च Bougainvillea और इसमें से भी ये देखिए नई ग्रोथ जो आपको है वो क्लियरली विजिबल होगी। अब क्या होगा, अब पहले इनमें जो फ्लावरिंग है वो स्टार्ट होगी। ऑलरेडी फ्लावरिंग बर्ड्स जो है वो निकलना स्टार्ट हो चुकी हैं। तो पहले पौधों में फूल आएंगे, उसके बाद जो है वो पत्तियां निकलनी स्टार्ट होंगी। जैसे मैंने आपको बताया था, ये दूसरा मल्टी ग्राफ्टेड है। पौधों में हल्की सी जो नमी है वो मेंटेन करना ज़रूरी रहता है रिपोर्टिंग के बाद। तो यहाँ पर भी देखिए जो फ्लावरिंग है वो ऑलमोस्ट स्टार्ट होने वाली है। बहुत जल्द ये पौधे जो है वो फूलों से ढक जाएंगे और इनकी पुरानी पत्तियाँ जो है वो सारी की सारी आप चाहें तो रिपोर्टिंग के समय रिमूव भी कर सकते हैं। इसी तरह से ये मेरा दूसरा टॉर्च Bougainvillea है, इसमें भी जो नई ग्रोथ है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। तो सभी पौधों में जो नई नई शूट्स है वो निकलने लगी है। इसके अलावा कुछ एक कमेंट्स रहते हैं कि ट्रिमिंग कब करनी है, तो ट्रिमिंग के लिए क्या है, जब आप पौधे को रिपोर्ट कर लेते हैं पौधा उसके बाद लगभग सात आठ दिन के बाद जब सेटल हो जाए, इसमें से सेम इसी तरह से नई जो शूट्स है वो निकल कर आने लगे तो वो समय बेस्ट रहता है। उसमें क्या है, बहुत कम चांसेस रहते हैं कि पौधा डाई बैक करेगा और पौधा जो है वो दोबारा स्ट्रेस में जाएगा या मरने लगेगा। तो अगर आप एक साथ कई बार ट्रिमिंग करते हैं तो मौसम के अकॉर्डिंग कभी कभार कुछ एक परसेंट चांसेस रहते हैं कुछ पौधे जो है वो डाई बैक कर जाते हैं, मर भी जाते हैं। तो इसलिए बहुत जल्द अब इन पौधों की जो मैं ट्रिमिंग है वो कर दूंगा। और दूसरी जो चीज़ है इनमें देखिए अभी से जो वीड्स हैं वो निकलने लगी हैं, तो वीड्स को फिर से खुरपी की मदद से जो है वो रिमूव करना होगा। अगर आप इसी की जगह पर गोबर की खाद की जगह अगर आप वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल करते हैं तो ये वीड्स की समस्या जो है वो कम निकल कर आती है, गमले थोड़े से साफ़ सुथरे रहते हैं। इसके अलावा इस मौसम में चाहे तो आप इन पौधों की जो कटिंग है वो भी ग्रो कर सकते हैं और चाहे आप इन पौधों की जो ग्राफ्टिंग है वो भी कर सकते हैं। तो ऑलरेडी कटिंग ग्रो किस तरह से की जाती है इसके ऊपर मेरा कंप्लीट वीडियो अवेलेबल है विद अपडेट, तो उस वीडियो का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और बहुत जल्द मैंने जो अपने दूसरे Bougainvillea के पौधे जिसमें बोनसाई के कुछ पौधे हैं उनको रिपोर्ट किया, उसके ऊपर भी जो एक वीडियो आपके साथ बहुत जल्द शेयर करूँगा। तो दोस्तों आज की इस छोटी सी वीडियो में इतना ही। वीडियो का एंड करते हैं खूबसूरत से लेमन प्लांट के साथ। ये देखिए कितने सारे जो फ्लावर्स हैं एक साथ निकलने वाले हैं और नई नई शूट्स भी निकल रही हैं। तो लेमन प्लांट की वीडियो भी ऑलरेडी मैंने शेयर की थी, उसको ज़रूर से चेक कीजिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.